हलो फ्रेंट्स इसी स्पिरिचल एनेटेन्मेंट फ्रेंट्स आज में फिर्स आपके सामने आ गई हूँ एक और नई वीडियो लेके और एक और नया कंटेंट लेके फ्रेंट्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना मेरे सेनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और फ्रेंट्स अगर आपको किसी और कंटेंट पर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ श्री गनेश का बीज मन्त्रत बीज मन्त्रत बहुती फलदाई होता है यह अपना असर बहुत जल्दी दिखाता है सिर्फ आपको इस पर विश्वास होना चाहिए और पूरे मन्त से इसका जाप करना चाहिए तो friends आपकी सभी विश जल्दी ही पूरी हो जाएगी Friends यह विश मंत्र इतना फलदाई है कि हमारी day to day life की सभी परिशानियों को दूर कर देता है इस मंत्र के जाप से हमारी सभी मनों कामना पूर्ण हो जाती है तो friends आपको क्या करना है अगर आपको कोई काम नहीं बन रहा है आपको बहुत तकलिफ हो रही है कि मेरा काम कैसे करूँ मेरे लिए बहुत जरूरी है तो आपको मन में वह काम रखना है वह विश रखनी है और आपको इस बीश मंत्र का उचारन करना है फ्रेंड्स यह बीज मंत्र है गंग, ग के उपर डॉट फ्रेंड्स भाव से लोग इसका उचारन भी गलत करते है फ्रेंड्स ओंग गंपतिये नमहा यह शीगनेशी का भावती फलदाई मंत्र है और इसी में से यह गंग लिया गया है तो आपको क्या बोलना है? सिर्फ गंग बोलना है गंग के उपर डॉट उसे कहते हैं गंग आपको क्या करना है? मन में या वीश रखनी है और सिर्फ 27 बार बोलना है गंग, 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 गंग ऐसा सिर्फ 27 बार बोलना है कोई भी रिच्वल रेमेडी होती है 40 दिन में अपना अक्सर जरूर दिखाती है और अगर आप continuity के साथ इसे करेंगे तो यहाँ एक दो दिन में ही अक्सर दिखा देती है तो friends पूरे मन्द से पूरी भक्ती के साथ अपना काम फूरा कीजिए पूरे विश्वास के साथ शी गनेश का ध्यान केजिए अपनी विश्व को सोचिए और इस बीच मंतर का उच्चारं केजिए आपको सिर्फ 27 बार इस बीच मंतर का उच्चारं करना है और फिर गनेशी को thank you बोलना है Thank you, thank you गनेशा